नमस्कार। पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर शौकत तरीन इस समय हैं वॉशिंगटन में, IMF के ऑफिस में, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के ऑफिस में। वहाँ पे बात कर रहे हैं कि 6 Billion Dollars का लोन कैसे भी पाकिस्तान को मिल जाए। 6 बिलियन में से 1 बिलियन तो इमीडिएट चाहिए। तो वो बातचीत हुई, लेकिन IMF बिल्कुल तैयार नहीं है। IMF दिख नहीं रहा कि बिल्कुल राज़ी हो इस चीज़ के लिए कि उन्हें दिया जाए। हालांकि इनफैक्ट अभी हाल में उनकी जो टॉक है वो टॉक्स फेल हो गई, और टॉक्स फेल होने के बाद पाकिस्तान से ऑर्डर्स आए कि नहीं, आप अपनी स्टे को एक्सटेंड कीजिए। एक्सटेंड करने के बाद जो गए हैं आप काम करने, पैसा ले के लौटिएगा। ठीक है, बात हुई, बहुत अच्छी बात हुई, लंबी चल चौड़ी बात हुई, लेकिन IMF उनकी बातों से इत्तेफाक नहीं रखता। उन्होंने बोला कि हमारी ग्रोथ प्रोजेक्शन जो है वो बड़ी अच्छी रहेगी। तो IMF ने बोला यार इकोनॉमिस्ट हमारे पास भी होते हैं और हमारे हिसाब से आपकी जो ग्रोथ है वो 3 से 4% के बीच में रहेगी। ये लोग बहुत ऊंची बता रहे थे, नहीं हो पाया। IMF ने यह भी बोला कि आप मिनी बजट देने वाले हो, वो मिनी बजट हमें दिखाओ पहले, आप क्या कर रहे हो उसमें। अब हालत ये आ गई कि ये बजट अपना IMF से अप्रूव करा के देंगे, मेन बजट पे भी उसकी टर्म्स हैं। तो, तो साथ में उसने ये भी बोला कि अपने टैक्स एग्जेम्पशंस बंद कीजिए आप। पर्सनल इनकम टैक्स में जो अपर लिमिट पे लोग आ रहे हैं, मतलब मीन सबसे ज़्यादा टैक्स जो पे करते हैं, सबसे ज़्यादा कमाई वाले लोग जो हैं, उनके ऊपर ज़्यादा टैक्स लगाइए, गरीबों पर कम लगाइए। इनफैक्ट होना भी ऐसा ही चाहिए, लेकिन उन पे लगाएगा कौन? इमरान खान के दोस्त हैं वो सारे, वो जो लोग हैं वो वो रूलिंग एलिट, वो सारे के सारे पाकिस्तानी रूलिंग एलिट के दोस्त हैं, उन पे कौन टैक्स लगाएगा? पाकिस्तान को अपनी भी तो सेटिंग चाहिए ना, तो ये भी नहीं हो सकता था। बोला अपनी पब्लिक स्पेंडिंग कम कीजिए। पब्लिक स्पेंडिंग मतलब सड़कें बनाना, ये वो, तो वो भी पाकिस्तान नहीं कर सकता था, मजबूरी थी। और 500 बिलियन रुपीस का एडिशनल टैक्स लगाने के लिए बोला, तो वो 500 बिलियन रुपीस का एडिशनल टैक्स कहाँ से लगेगा? इन्होंने बिजली की दरें महंगी करने के लिए बोला, बहुत सारी चीज़ें बोली। खैर कुछ पे उसने वो भी किया, कुछ पे इम्प्लीमेंट भी किया, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन फिर भी IMF तैयार नहीं है। IMF खुश भी नहीं है पाकिस्तान की प्रोग्रेस से और पाकिस्तान के परफॉर्मेंस से। ये जो 6 Billion Dollars के जो लोन की बात है, ये इनफैक्ट जुलाई 2019 में ही हुआ था। उसके बाद से फाइनेंस मिनिस्टर चेंज हो चुके, स्टे, पाकिस्तानी स्टेट बैंक के चीफ चेंज हो चुके। तो ये जुलाई 2019 में अप्रूव हुआ था, उसके बाद ये डीरेल हो गया जनवरी 2020 तक आते आते। फिर उसके बाद मार्च 2021 में फिर से इसको स्टार्ट किया गया, बात हुई, लेकिन जून में फिर से मारी गई कहानी। जून में फिर उसका लड़ाई झगड़ा हो गया और वो वो एग्री नहीं किया, नहीं यार ये तुम्हारा जो लोन ना, ये मामला गड़बड़ है, हम तुम्हें नहीं दे सकते। तो अब फिर गए हैं बात करने के लिए, फिर से वापस प्रोसेस में लाने के लिए, पैसा तो मिल नहीं रहा है।
एक प्रॉब्लम जो IMF को है, पूरी वर्ल्ड को भी है, वो ये है कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट का माहौल नहीं है। इन्वेस्टमेंट का माहौल का मतलब पाकिस्तान में जो करप्शन है बहुत हाई है, IMF भी मानता है, वर्ल्ड मानता है, चाइना भी मानता है, तो है ना, करप्शन बहुत हाई है। तो इतने हाई करप्शन में इन्वेस्टमेंट नहीं हो सकती। बाहर की कोई कंपनी आ रही है, उसे पता ही नहीं है कि इन्वेस्टमेंट में मेरा कितना पैसा करप्शन में बर्बाद हो जाएगा, मेरे प्रॉफिट्स कितने होंगे, कैसे आएंगे। जस्टिस सिस्टम, ये एक इशू रहा है शुरुआत से। पाकिस्तानी कोर्ट्स जो इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स हैं उनके उनके जो लीगल इश्यूज़ हैं उनको बहुत अच्छा डील नहीं करती। वो करप्शन हो या कुछ भी हो, वो पैसा जो फंसा हुआ है वो मिल ही नहीं पाता और फिर उसके बाद वो कंपनी छोड़ के चली जाती है, तब भी पैसा नहीं मिल पाता। ये एक प्रॉब्लम है और इस प्रॉब्लम से सबको डील करना बहुत ज़रूरी है। तो ऐसे इश्यूज़, फाइनेंशियल इश्यूज़ पे उनके लॉज भी बड़े ख़राब हैं। किसी को ये नहीं पता कि पाकिस्तान चलता कहाँ से है। क्या वो रावलपिंडी GHQ से यानी कि आर्मी हेडक्वार्टर से चलता है या इस्लामाबाद से चलता है जहाँ पर प्राइम मिनिस्टर बैठते हैं, ये अभी तक किसी को क्लैरिटी नहीं है। अभी हाल में जी ट्वेंटी की मीटिंग हुई, पाकिस्तान को उसमें नहीं बुलाया गया, निकाल दिया बाहर। कतर को बुलाया गया, तो कतर को बुलाया गया तो फिर आप ये समझ लीजिए कि जी ट्वेंटी भी इनकी कितनी इज्जत कर रहा है। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी बहुत हाई है इस समय, तो आर्मी चीफ और प्राइम मिनिस्टर दोनों हेड ऑन कोलिजन पे हैं। तो पॉलिटिकल, और दूसरी चीज़ कि ये भी नहीं पता कि शौकत तरीन जो गए हैं, हो सकता है कि इमरान खान ही क्लियर हो जाएं। अगर आर्मी टेक ओवर हो गया तो वैसे ही बड़ी टेंस सिचुएशन है, आर्मी टेक ओवर हो गया तो इमरान खान क्लियर हो गए तो फिर ये शौकत तरीन नहीं रह जाएंगे, एक नया फाइनेंस मिनिस्टर आ जाएगा, तो वो कौन देख झेलेगा उसको कि जो प्रोमिसेस वो करके गए थे वो अगले वाले ने मना कर दिया। तो तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की भी प्रॉब्लम आ रही है। <clears throat> तो ये सारी चीज़ें मिल करके इस्लामाबाद फंसा हुआ है, इकोनॉमी की पोजीशन बहुत ख़राब है। और ये भी कि ये जो मीटिंग है इसको वर्चुअली अटेंड नहीं किया, आदमी भेजा, फाइनेंस मिनिस्टर स्पेशली भेजा गया इस काम के लिए कि आप जाइए और जा करके वहाँ पर जा करके बात कीजिए, तभी हम कुछ कर पाएंगे, वरना हमें लोन नहीं मिलेगा। IMF जो है मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क जो है पाकिस्तान का, उससे बहुत परेशान है। वो बोलता है कि तुम्हारा मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क इतना ख़राब है कि तुम्हारे पास रेवेन्यूज़ नहीं है, करंट अकाउंट डेफिसिट जो तुम्हारा बड़ा ख़राब है। <clears throat> सॉरी, इनफैक्ट जितनी रेवेन्यू है यानी कि जितने टैक्सेस हैं उससे डबल खर्चा है, और पिछले जो कर्जे हैं वो उसमें से ज़्यादातर उन उनका टैक्स रीपेमेंट है, उन उनका कर्जे का रीपेमेंट में ज़्यादातर पैसा, ज़्यादातर बजट जा रहा है। तो इतनी ख़राब सिचुएशन में पाकिस्तान कैसे डेवलप कर सकता है? पिछले कर्जे बहुत ज़्यादा है। अभी हाल में पावर टैरिफ यानी कि बिजली की कीमत एक रुपये करीब एक रुपये चालीस पैसे बढ़ाई गई थी, एक नवंबर से वो इम्प्लीमेंटेशन में आ जाएगा जो बढ़ाई कीमत है।
ये भी IMF के उसमें हुआ। IMF के उसमें, IMF की प्रेशर में आ, पाकिस्तानी स्टेट बैंक का जो चीफ था उसे भी चेंज किया गया, रेज़ा बगीर को बनाया गया। अब वो ये रज़ा बगीर पहले IMF में ही काम करते थे और कई कंट्रीज़ में काम कर चुके हैं IMF के थ्रू, लेकिन अगर वो स्टेट बैंक के चीफ को चेंज करा रहा है, आपका बजट पहले मंगवा रहा है और उसको अप्रूव कर रहा है, तो सोच लीजिए कि किस किस पोजीशन पे पाकिस्तान आ चुका है। एक एक कदम IMF से पूछ के उठाया जा रहा है। IMF एक एक कदम बता रहा है आपको ऐसे करना है तब आपको लोन देंगे, वरना लोन नहीं मिलेगा। और लोन की ऐसी ऐसी प्रॉब्लम है कि फाइनेंस मिनिस्टर को अपने सारे काम छोड़ करके वॉशिंगटन कैंपिंग कैंप करके पड़े और पता नहीं वहाँ कितने दिन रुकेंगे। अपनी स्टे एक्सटेंड की गई है ताकि वो एक बिलियन तो मिल जाए, ताकि हमारा खर्चा तो चल जाए। बुरी हालत है। अभी अभी पाकिस्तान के एक नेशनलाइज्ड बैंक का आ, के वाइस प्रेसिडेंट को अरेस्ट किया क्योंकि वो डॉलर्स को स्मगल कर रहे थे, एक्सपोर्ट कर रहे थे, डॉलर्स बाहर ले जा रहे थे। तो डॉलर्स की कमी है और डॉलर्स की स्मगलिंग हो रही है। FATF की लिस्ट में आप पहले से बैठे हैं, ग्रे लिस्ट में। ये भी एक प्रॉब्लम आ रही है, ये भी एक प्रॉब्लम आ रही है IMF के सामने कि तुम तो FATF list में हो, अगर ग्रे लिस्ट में चले गए या अगर ब्लैक लिस्ट में चले गए तो तुम्हारी इकोनॉमी का भट्टा बैठ जाएगा और उसके बाद हमारा पैसा वापस कर दोगे भाई? तुम तुमने कितना अभी तक किया और अभी तो तुम हटते नहीं दिख रहे इस लिस्ट से। साथ में टैक्स कलेक्शन बढ़ाना है, पेट्रोल के प्राइसेस, पेट्रोल पहले ही एक सौ अड़तीस रुपये का मिल रहा है लीटर, उसको और बढ़ाने के लिए बोला गया है। डॉलर जो है एक सौ इकहत्तर पे टच कर रहा है, एक सौ इकहत्तर रुपये का एक डॉलर वो टच कर रहा है और अभी नहीं पता कि ये कहाँ जाएगा, गिरता जा रहा है। जिस तरीके से IMF का लोन कम हुआ, वहाँ अमेरिकन सैंक्शंस लगने के लिए तैयारी है और यहाँ पूरी वर्ल्ड इसको बड़ी ख़राब नज़र से देख रही है, कोई इकोनॉमिक डीलिंग नहीं करना चाहता। चाइना ने अपने अड़तीस मिलियन डॉलर अलग से मांग लिए, वो भी कम हर जाना कि हमारे आदमी मारे गए थे इसलिए दो हमें हर जाना, तो ये भी एक प्रॉब्लम, राइट। चाइना से पैसा आ नहीं रहा, उल्टा मांगा, IMF से मिला नहीं, अमेरिका सैंक्शंस लगाने के चक्कर में है, यूरोपियन यूनियन पहले से पर, आपसे कोई रिश्ते नहीं रखना चाहता इकोनॉमिक लेवल पे, तो कैसे चलेगी इकॉनमी इस पूरे पोजीशन में? आपका डॉलर जो है वो गिरता जाएगा और कहाँ किस लेवल पे जाके रुकेगा। एक्सपर्ट्स मान रहे हैं कि ये जल्दी ही 200 क्रॉस करके ढाई सौ रुपये का एक डॉलर तक पहुंच सकता है और ढाई सौ रुपये का एक डॉलर पहुंचा, उसका इम्पैक्ट क्या होगा? उसका इम्पैक्ट ये होगा कि ये जो तेल पेट्रोल आज 138 पे है, ये उछल के करीब 150 से 170 के बीच में पर, पर लीटर हो जाएगा। साथ में बिजली की रेट्स भी बढ़ेंगी। अब पेट्रोल और बिजली की रेट बढ़ने का एक सीधा सीधा एक इम्पैक्ट क्या होता है? एक इम्पैक्ट ये होता है कि आपकी एक तो लेबर कॉस्ट महंगी हुई, लेबर कॉस्ट के साथ साथ फैक्ट्री में जो प्रोडक्शन हो रहा है वो बिजली के थ्रू हो रहा है और पेट्रोल के थ्रू हो रहा है या डीजल के थ्रू या क्रूड ऑयल के थ्रू हो रहा है। तो आ, आ, मतलब आपके जो प्रोडक्शन हो रहा है या आपके जनरेटर्स चल रहे हैं, ये सब इस पर ही चलते हैं। तो उसकी कॉस्ट बढ़ी, माल महंगा हुआ तो इन्फ्लेशन बढ़ी, और इन्फ्लेशन बढ़ी, आपका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ी, और शिप्स भी आपके इसी पे ही चलेंगे, आपकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ी और ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ी तो और मा, माल महंगा हुआ। एक कैस्केडिंग इफेक्ट होता है इसका। और वो माल महंगा हुआ तो यूरोप और अमेरिका जो कि आपसे सस्ता माल खरीद रहे थे, अब वो बांग्लादेश से लेंगे, थाईलैंड से लेंगे, या वो इंडोनेशिया से लेंगे, मलेशिया से लेंगे, आपसे नहीं लेंगे, आपके एक्सपोर्ट्स गिरेंगे। जिस चीज़ को गवर्नमेंट हमेशा संभाल के रखती है, एक चीज़ करेंसी और दूसरी चीज़ आपकी इन्फ्लेशन, जो जो बिजली और ये पेट्रोल, इनको, क्योंकि इससे एक डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ता है आदमी की लाइफस्टाइल पे। जो आज तक आपका दस रुपये का जाने का, मतलब एक एक लेबर क्लास का जो जाने का अपने ऑफिस तक पहुंचने का दस रुपये का टिकट था, वो अब बारह का हो गया, तो उस पर महीने का उसका एक्सपेंडिचर बढ़ गया, तो उसकी सैलरी बढ़ानी पड़ेगी, और साथ साथ उसके बिजली का बिल बढ़ा तो सैलरी बढ़ानी पड़ेगी। बिजली का बिल यहाँ भी बढ़ा और ऑफिस में भी बढ़ा, तो ऑफिस में जो फिनिश प्रोडक्ट बाहर आ रहा है उसकी भी कॉस्ट बढ़ी। तो ये एक विशियस साइकिल है जिसमें पाकिस्तान अब फंसता जा रहा है, लेकिन कोई आदमी इस पर ध्यान देने के मूड में नहीं है। अभी कुछ दिन पहले आया था कि पाकिस्तान एक नेट एक्सपोर्टर बना है मोबाइल्स का, वो भी गल्फ़ को सप्लाई कर रहे थे, क्योंकि गल्फ़ एक मुस्लिम कंट्री है तो वो लोग मुस्लिम मुस्लिम कार्ड खेल जाते हैं। लेकिन कितने दिन तक ही चल पाएगा? अब जो उसके नए मोबाइल जाएंगे वो बढ़ी हुई कीमत के साथ जाएंगे, और बढ़ी हुई कीमत के साथ गए तो वो क्या जो थाईलैंड में या मलेशिया में या इनफैक्ट ताइवान में और चाइना में जो बन रहे हैं मोबाइल, उनसे कम्पीट कर पाएंगे? मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान इतनी जल्दी इस इकोनॉमिक क्राइसिस से बाहर आने वाला है, क्योंकि सामने अफ़गानिस्तान की ठंड खड़ी है, जहाँ पे एक खाने की क्राइसिस, खाने पीने की क्राइसिस, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस सामने खड़ी है। डॉलर्स हैं नहीं, डॉलर्स बहुत सारे अफ़गानिस्तान भी ले जा रहा है इनसे, तो इनके पास डॉलर है नहीं, इसीलिए डॉलर ऊपर भाग रहा है। अफ़गानिस्तान के पास कहीं से एड नहीं आ रही, और एड आ भी रही है तो वो डॉलर में नहीं आ रही। साफ बोला गया है कि एड आएगी तो डॉलर में नहीं देंगे, पैसा देंगे हम, सामान देंगे खाने पीने का, और हम खुद अपने सामने उसको डिस्ट्रीब्यूट कराएंगे। यूरोपियन यूनियन भी ऐसा बोल रहा है और दूसरे कंट्रीज़ भी ऐसा बोल रहे हैं। तो अफ़गानिस्तान की जो डिमांड है वो भी पाकिस्तान को ही पूरी करनी पड़ेगी, क्योंकि उस तालिबान को तो कोई रिकॉग्नाइज़ कर ही नहीं रहा है, तालिबान से तो सब बच के भाग रहे हैं। तो इसमें आप देखना ये कि अगले दो तीन दिन में शौकत तरीन साहब करते क्या हैं। इसी के साथ एक और ख़बर के साथ फिर हाजिर होंगे। नमस्कार, जय हिंद।